सबसे पहले आप लोग ये वीडियो देखिए 도 में ले जाते थे तो रात में चुप चुप करके अंधेरे में विवाह कर दिया करते थे अब कौन फ़ाल और कोन अंग्श्ट तुम्हारे फिशन नहीं करते हो अभी जित्मोहर तूम्हुरत में बनाओ, बिवाह एक संसकार है, बिवाह एक यग्य है, अरे या खाने, पीने, खिलाने वालے के लिए एक दिन इसप्सन, डिसेप्सन, डिसेप्सन जो करते हो कर दिया करना, पर बिवाह में बड़े लिमिट्टिड लोगों को बुलाया करो अपने, अपने परिवार, वो भी जो सनातन संस्कृति को मानते हैं पवित्र रहते हैं ब्वाह संसकार में देवता आते हैं तुम्हारे द्वारा किये गई यग्य के भाद को लेने के लिए अरे नात पोचते हुए कान खुजाते हुए पता नहीं क्या क्या करते हुए अगर तुम किसी को भोजन दो, तो तुम्हारा बच्चा भोजन नहीं करता, ऐसे ऐसे आख करके बच्चे को दो, शी मम्मी, कितनी गंदी हो तुम, और देवता आते हैं, तुम्हारे बेटे और बेटियों के बिवाह में, वो एक यग्य होता है, कोई सराप पीके खड़ा होत कोई गुट के खाए रहता है, कोई गुटके काई रहता है, चमडे के बिल्ट पहने रहते है, जूते पहने रहते हैं, तीन घंटे तक दूळा उप्वास नहीं रहसकता, कोई फूफ़ा बनके, पयप्सी ठखेल देता है, कोई जिजजा बननके कोक धड़केल देता है, तलाक और डिवोर्स का कोई सिस्टम नहीं है उनके यहां विवा एक आग्रिमेंट है आज हुआ है कल तोड़ देंगे पर सनातन संस्क्रति धर्म पत्नी और पतीश्वामी इस प्रकार की एक संड़चना है विश्णू और लक्ष भी बताया जाता उनको तुम कौन से विवा कर रहे हो अंग्रेजों के पिठ्वों अंग्रेजों के गुड़ों बड़े बन गये हो भारत के पैसे खा करके उन पैसों से भारत को यह दिखा रहे हो अंग्रेजों और पास्चात संस्क्रति के तरा विवा करके चाधरन भार्तियों के मन में लोग उत्पन्ने कर रहे हो और ये समाज के अग्रणी लोग बने हुए में ये समाज के स्रिष्ट लोग बने हुए में ये समाज को दिसा दिखा रहे हैं ये समाज को भौंडा प्रतरसन कर रहे हैं अपने दन का लोगों को दिखा रहे एक गरीब बिचारा विवाह करने में भी लज्जा करता है इतना आडंबर बना दिया विवाह एक यग्ग है बड़ा पवित्र यग्ग है सुन्दर यग्ग है बेदियां बनती है हमारे हाँ दूले दूलन उनके वस्तर कैसे होते थे देखो आज के 50 साल पहले ही देखो ना 50 साल पहले के फिल्म देख लो बॉलिवड में तो समझ जाओगे कैसे वस्तर पहने करके बिवाह करता हमारे हाँ पर क्योंकि बॉलिवड भी या सिनिमा भी समाज का दरपन होता है और अब बदले हुए बॉलिवड को देख लो कि अब कैसी विवाह करती है हमारे विवाह में हमारे वस्तर हमारे परिधान हिरलेन देन इतना तो बनता है पास साड़ी तो बनती है 21 साड़ी लगेगी ननत की अरे कौन से ग्रंथ में लिखा है कोई माई का लाल बारत वर्स में किसी सास्तर में मुझे दिखाए कहां लिखाए ये लिंदेन तुमारी बुढ़िया पुरान में होगा लोभियों के बनाए गए कानून लोभियों के बनाए गए नियम हरे जरा सोचो एक बच्ची एक बेटी अपना नाम अपना गोत्र छोड़कर आती अपना टाइटल छोड़कर के आती अपने घर परिवार माता पिता भाई बहन सकी सहली छोड़कर आती और तुमारे बंच को बढ़ाने के लिए तुमारे घर में आती है उसको भी टीवी फृरिज और कार के लिए मिटी टेल और पिट्रोल से जला देते हो तुमें सर्म नहीं आती बारत वर्स में जन्मने कर बैठे हो तुमारी बाजूओं और भुजाओं में अगर सकती है तो अपने पैसे से कार खरीद लो अपने पैसे से फ्रिज खरीद लो क्योंकि छोटी छोटी बच्चीों के पिता तो बजबं से उसके लिए खिलाओन खरीदे रहते हैं जब छोटी रहती है पांच रुपे का थोड़ी बढ़ी हो जाती है थोड़ा और बड़ा थोड़ी बड़ी हो गई साइकल खरीद रिया थोड़ी बड़ी हो गई स्कूटी खरीद दिया और बड़ी हो गई अच्छे घर के हैं कार खरीद दिया पांच लाग का और एक दिन फिर जा करके पांच करोड में एक कुड़ा खरीद के लागे दे दिया तो खरीदे हुए समान की जो इज्जत होती है वही दूले की भी इज्जत होती है दूला विक्ता है बोलो खरीदे होगे